देखिए, मैंने पहले भी बताया है कि मैं नतीजों को एक फ़ेज़ वाइज दूंगा।
जी।
और सबसे पहले मैं 11th 12th के अभ्यर्थियों को दूंगा, उसके बाद नाइन टेंथ और उसके बाद प्राथमिक के।
जी। ठीक है। जी।
और इसका कारण है, इस सीक्वेंसिंग का कारण ये है कि आपने देखा होगा कि हम लोगों ने जो आवेदन आमंत्रित किया था उसमें हम लोगों ने स्पष्ट किया हुआ था कि जिसको भी एक नौकरी मिल जाएगी उसका वही नौकरी हम उसको देंगे, दूसरी नौकरी नहीं देंगे।
हम्म हम्म। हम्म। ठीक है।
क्योंकि हो सकता है कि किसी ने तीसों तीनों के लिए अप्लाई किया हो, तीनों के लिए योग्य हो और तीनों उसमें उसके मेरिट लिस्ट में आ रहा हो, तो स्वाभाविक है कि वो एक ही नौकरी कर पाएगा।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल जी। जी। बिल्कुल।
और ये आवेदन में हम लोगों ने स्पष्ट कर दिया था कि हम एक ही नौकरी देंगे और जो मिल जाएगा उसी को देंगे।
हम्म। हम्म।
और इसका क्रम जो हमारा है वो सबसे पहले हम उसको 11th 12th के लिए देखेंगे और इसीलिए सबसे पहले हम उसी का रिजल्ट निकालेंगे।
हम्म। ठीक है।
तो जो इसमें जिसका चयन हो जाएगा उनको फिर हम नाइन टेंथ में कंसिडर नहीं करेंगे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और इसी कारण से हम इस तरह से फेजिंग कर रहे हैं कि पहले हम 11th 12th का निकालेंगे।
जी। हम्म। तो 11th 12th के नतीजे कब तक?